कभी किसी बड़े स्टेज पर एक बड़े गवैये के रूप में भी दिखाई दे जाए।
तो आप मुझे एक बहरूपिया समझती हैं?
<laughs> नहीं नहीं।
हमें डर है हम खो न जाए कहीं, सुहाना सफर और ये मौसम हसीं।
अपने हर सांस में मुझे दम तोड़ते हुए बच्चों की सिसकियां सुनाई देती हैं।
तुम मिले तो दिल के सारे गम गए, तुम मिले तो दिल के सारे गम गए।
दिग्गज अभिनेता Dilip Kumar भारतीय सिनेमा जगत के ऐसे सितारे हैं जिनका जिक्र सदियों तक होता रहेगा। अपनी अदाकारी से हर किसी का दिल जीतने में माहिर Dilip Kumar असल जिंदगी में एक दो नहीं बल्कि 5 हसीनाओं के इश्क में गिरफ्तार हुए थे। जी हाँ, गिरफ्तार। कौन थी वो हसीनाएं, बताएंगे आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूँ राधिका राज और आप देख रहे हैं janhit times का स्पेशल शो किस्सा। Dilip Kumar वो चोर थे जो एक बार बड़े पर्दे पर आ जाए तो हसीनाओं का दिल चुरा ही लेते थे। आज वो हमारे बीच तो नहीं है, लेकिन Dilip Kumar की याद में हम आज आपको उनकी लव लाइफ से रूबरू कराएंगे। Dilip Kumar की लव लाइफ की बात हो और Madhubala का जिक्र ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। हालांकि वो Dilip Kumar का पहला प्यार नहीं थी। दरअसल दिलीप साहब के दिल पर सबसे पहले कामिनी कौशल ने दस्तक दी थी। साल 1948 में फिल्म शहीद के सेट पर दोनों की नजरें एक दूसरे से दो चार हुई थी। कहा जाता है कि दोनों के परिवार इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं थे, जिसके चलते उन्होंने एक दूसरे से दूरियां बना ली थी। कामिनी कौशल के बाद Dilip Kumar की जिंदगी में एक्ट्रेस Madhubala की एंट्री हुई। दोनों ने कई फिल्मों में इस कदर डूबकर काम किया कि इश्क की गहराइयों में भी उतर गए। दोनों का प्यार फिल्म तराना के दौरान परवान चढ़ा। इसके बाद दोनों की जोड़ी BR Chopra की एक फिल्म में बनने वाली थी, लेकिन Madhubala के पिता ने सेट बदलने की मांग कर डाली। ये मामला अदालत तक जा पहुंचा, जहां Dilip Kumar ने BR Chopra का साथ दिया। इस मामले में Madhubala ने Dilip Kumar से अपने पिता से माफी मांगने के लिए कहा, जिससे ये ईगो की लड़ाई हो गई। Dilip Kumar ने भले ही भरी अदालत में Madhubala से मोहब्बत कबूल की थी, लेकिन उनके पिता की नाराजगी की वजह से ये रिश्ता परवान नहीं चढ़ पाया। Madhubala के जाने के बाद उनके फैंस को लगा था कि अब Dilip Kumar किसी और हसीना से दिल नहीं लगाएंगे, लेकिन हुआ कुछ और। Dilip Kumar का नाम वैजयंती माला के साथ भी जुड़ा। दरअसल दोनों ही कलाकारों ने इश्क की इस बात को कभी सरेआम कबूल नहीं किया, लेकिन उनकी नजदीकियों ने चारों तरह उनकी मोहब्बत की खुशबू फैला दी थी। दोनों सितारों ने एक साथ करीब 6 फिल्मों में काम किया। उनकी ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन केमिस्ट्री की चर्चा होती रहती थी।
वहीं Madhubala से रिश्ता टूटने के बाद Dilip Kumar भी बुरी तरह टूट गए थे। इसके बाद उन्होंने किसी को अपनी जिंदगी में कदम नहीं रखने दिया, लेकिन इस बर्फ को Saira Banu की शिद्दत ने पिघला दिया। दरअसल जब Dilip Kumar 44 साल के थे तब उनकी जिंदगी में 22 साल की Saira Banu ने कदम रखा। मोहब्बत में मदहोश इस जोड़े ने एक दूसरे का साथ ऐसा थामा कि मौत भी उन्हें अलग नहीं कर पाई। लेकिन Dilip Kumar यहाँ भी नहीं रुके। Saira Banu और Dilip Kumar की मोहब्बत की मिसाल आज भी दी जाती है, लेकिन इस रिश्ते के बाद भी Dilip Kumar ने एक ऐसा कदम उठाया था जिसने हर किसी को हैरान कर दिया था। दरअसल Dilip Kumar ने साल 1982 में पाकिस्तानी महिला आसमा से भी शादी की थी। इस खबर ने फिल्म जगत को हिला कर रख दिया था। हालांकि ये शादी ज्यादा वक्त नहीं चली और निकाह के 2 साल बाद ही उनका तलाक हो गया, जिसके बाद दिलीप के जीवन में किसी ने दस्तक नहीं दी। Dilip Kumar के रंगीले मिजाज को देखकर सब दंग रहते थे। किसी को नहीं पता था कि वो कब क्या कर दे। आप कमेंट में बताइए आपको Dilip Kumar के साथ कौन सी महबूबा याद है। कल फिर मिलूंगी आपसे एक नए किस्से के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।